हेलो गाइज वेलकम बेक टो अनदर एपिसोड ओफिक्षोनरी ओप यू आपके साथ दफ फाइव मोस्केरियेस्ट हॉर्र मोवी के बारे में बात करने वाली है नंबर वन पुजिशन मैंने दिया है गॉंजिया जो की एक साउथ कोरियन मुवी है जो बेस्ट है एक real life psychiatric hospital के उपर जो सेम नाम से है वाउथ कोरिया में है इस मोवी को एक्चुली एक documentary movie हम लोग कह सकते हैं इस मोवी का story actually कुछ friends के उपर है जो horror web series बनाना चाहते हैं बना रहे हैं और अपने viewers को जादा से जादा attract करने के लिए उन लोग ने एक plan खड़ा किया कि चलो साथ ऐसी horror places में जाते हैं कि जो real life horror places हैं उसमें से पहला number पर ही वो लोग गॉंजियम haunted asylum में जाते हैं वहां जाने के बाद उन लोग को पता चलता है कि 402 नाम की एक room है जो कि सबसे जादा haunted माना जाता है उस जगा का तो ऐसे करते करते जाब वो लोग उस hospital के अंदर तक पहुंचते हैं उस room तक पहुंचते हैं तब उन लोग को पता चलता है कि वहां पे कुछ अलगी चीज़ है कोई अलगी entity है जो वो लोग कभी expect ही नहीं कर रहे होते हैं और वो लोग का वहां पे उनसे encounter होता है इस movie को मैंने number one पे इसलिए रखा है क्योंकि यह एक real life haunted place है जो कि सच में है जैसे हमारे यहां पे भानगर्ड है वैसे ही वहां के कुछ haunted places में यह सब से उपर आता है इसमें बहुत सारे cases encounter हुए है और यह इसके उपर जो documentary लोग ने बनाया है अच्छा बनाया है second position है the conjuring universe जो की conjuring का सारा जितना भी अभी तब उन लोगों ने बनाया है जितना भी part one, part two, part three and अभी part four आने वाली है even if उन लोग ने Annabelle creation, Annabelle नाम की जो doll है उसके उपर भी movie बनाया है और एक demonic character जो है nun उसके उपर भी movie मनाया है तो इन सब को लेकर conjuring universe ये सारे movies जो है वो real life story है दो paranormal investigator Lauren and Ed Warren के ये second highest crossing horror franchise है अभी तब जितना भी horror series या horror movies बनी है उसके हिसाब से जो Lauren and Ed Warren है उनका दावा है कि जितने सारे cases है उन लोगों ने अपने हिसाब से handle किये है और उस demonic power को उन लोगों ने control किया है लेकिन ये वो लोग दावा करते हैं बहुत उसको मानते हैं बहुत कोई नहीं मानते हैं लेकिन आप अगर इंटरनेट पर search करेंगे तो उनको cases देख पाएंगे ये उसका movie का और रुपांतन हम लोग कह सकते लेकिन जितना भी इन लोगों ने दिखाया है सारे सच है ऐसा बोला जाता है तो इसलिए मैंने इसको second position पर रखा है नमबर 3 पर है इट यूनिवर्स जो की इट चैप्टर 1 और इट चैप्टर 2 को लेके हम बोल रहे हैं इट चैप्टर 1 आया था 2017 में और इट चैप्टर 2 आया था 2019 में स्टीफिन किंग जो की बहुत बड़े राइटर कम डिरेक्टर है जिसके हॉरर सीरीज हम लोग सब जानते हैं कि उनका हॉरर सीरीज हॉरर बुक्स बहुत फेमस है उनका लिखा हुआ ये बुक के उपर नॉबिल एक्षवेरी नॉबिल के उपर ये दोनों मूवी बनाया ग के बनाया है और जो की फीड करता है चिल्रेन के उपर हर 27 साल में वो लौटता है या भी बोल सकते कि अपियर करता है तो इस डेमनी करेक्टर को कुछ बच्चे मिल के कैसे उसको हैंडल करेंगी ये इस चैप्टर वन का पार्ट है और चैप्टर टू में उसी बच्चे जो बड़े हो जाते हैं फीर उन लोग को फीर से से सेस करना पड़ता है सेम डेविल के साथ तो वह भी फीर कैसे इसको एंड करते हैं वो चैप्टर टू का पार्ट है तो दोनों बहुत अच्छा है बहुत टेरिफाइंग है और बहुत स्केरी है मुझे बहुत अच्छा लगा चाहि कि में कोई भी जोकर याफि कोई डॉल गिडाओं या कोई चीज जो जोकर से सिंपिलर में उसको देख नहीं पाते हूं के घार जाती है तो शायद आप लोग को सेम सिचुजन हैंगिल करना पड़ें बहुत कोई ने देखा होगा और जिन लोगों ने नहीं देखा है तो वो लोग जरूर देखने इस मूवी को और मुझे अपना personal experience अपने comment box में शेयर करें नंबर फोर पोजिशन है Insidious जो की एक American Horror franchise ही है जो की अभी तक चार मूवी इन लोग ने बनाया है Insidious के नाम पर, Insidious Part 1 जो 2010 में आया था Part 2 जो 2013 में आया था Part 3 जो 2015 में आया था And lastly the part last key जो 2018 में आया था जो पहला दो पार्ट आया था वो एक couple के उपर था उनके life में एक demonic presence को लेके वो मूवी बनाया गया था लेकिन Part 2 और Part 3 जो है वो prequel है Part 1 और Part 2 की इस मूवी का जो main protagonist है उसका acting किये है Lynn Sheehy ने जो Elsa Rainer की acting किये है मुझे वो character बहुत अच्छा लागा और वो main character है नमर फाइब फाइब पोजिशन खोल जो 2018 में release हुआ था एक mini series है जो कि Insidious और Get Out जैसी movie के makers से बनी है और ये Netflix में इंडिया से second mini series जो release किया गया था ये web series actually 3 episode की है लेकिन 3 episode में आपको ऐसा चीज ये लोग देखाएंगे जिसको देखने के बाद सच में मनलब अब डर जाएंगे मैंने personally बहुत सारी horror movies देखी है लेकिन 3 episode में कोई एक mini series इतना ज़्यादा terrifying and scary हो सकता है ये series देखने के बाद मुझे पता चला था ये mini series based एक आड़ फोक लॉव monster के उपर जो की घूल नाम से जाना जाता है इस movie का जो main character है वो play कर रही है राधी का अपते जो नीधी राहीम का acting किये है बहुत कोई शायद इस series को देखे होंगे और बहुतों को लगता है कि नहीं है ये उतना scary नहीं है लेकिन मेरे personal experience से में काऊंगी कि ये एक बार आप जरूर देखिए और मुझे personally बताईए कैसा लगा मुझे actually बहुत scary लगा था इसलिए मैंने आपके शायद ये शायद किया मैंने अपने experience के सबसे आपको ये 5 movie के नाम बताए अब आप बताए आपको इन 5 movie से कौन अच्छा लगा और कौन अच्छा नहीं लगा आपको अगर खुद मुझे कोई movie suggestion करना चाते है तो वो भी suggest करें मेरी comment box में लिखके अगर मैंने कोई भी way पर आपको कोई भी information ऐसा दिया है जो आपके काम है दिन मेरी channel को like कीजिए मेरी video को share कीजिए and subscribe कीजिए thank you for watching my video and hit the bell icon तक ही में जो भी नया video अपलोड करूँ आप तुरन देख सके till then bye bye take care be safe and be at home